Hi everyone, this is Gunjan, your mentor for reasoning, and I welcome you all to this YouTube channel. So how are you all doing? I hope you all are doing great. I hope आप सभी स्वस्थ होंगे। अब हम यहाँ पे आपकी SSC GD की चैप्टर वाइज और टाइप वाइज सीरीज स्टार्ट करने जा रहे हैं। क्या रहेगा यहाँ पे आपका, हर एक चैप्टर को हम यहाँ पे उठाएंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस ही हम यहाँ पे उठाएंगे और उसे बिल्कुल ही टाइप वाइज सॉल्व करेंगे। हर एक सेशन में एक एक चैप्टर को हम टारगेट करने वाले हैं। प्रीवियस फाइव इयर्स के क्वेश्चंस आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेंगे। सारे ही चैप्टर्स जो होंगे वो आपको टाइप वाइज देखने के लिए मिलेंगे, ठीक है। अब आपको ये चीज़ पता है बहुत अच्छे से कि एग्जाम आपका लाइंड अप है, सीजीएल मेंस भी आपका लाइंड अप है, पर सीजीएल मेंस के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है ऑलरेडी सारे ही मेंस के क्वेश्चंस हम कवर कर चुके हैं। अगर आपने वो सेशन नहीं देखा तो आप डेफिनेटली वो सेशन जाके चेक कर सकते हैं, ठीक है। अब इस जो सेशन में जितने भी आपके क्वेश्चंस लिए गए हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर ही हैं, पीवाईक्यूज हैं, तो आपके बिल्कुल एसएससी रीजनिंग किरण की किताब से लिए गए हैं। अगर आप रेफर करना चाहें, फ्रेशर हैं, अगर आप इस बुक को परचेज करना चाहें, डेफिनेटली आप कर सकते हैं। आपको चीज़ें बिल्कुल चैप्टर वाइज और टाइप वाइज यहाँ पे मिल जाएंगी, ठीक है। हर एक चैप्टर आपको टाइप वाइज मिल जाएगा। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस यहाँ पे ऑलरेडी कवर्ड हैं और उसके बाद आपको पता है दिसंबर 2023 तक ये आपका अपडेटेड वर्जन, ठीक है। चलिए बढ़े अपने पहले सवाल की तरफ। पहले सवाल पे बढ़ने से पहले पहला चैप्टर हमारा, चाहे हम किसी भी एग्जाम को टारगेट कर रहे हो, CODING DECODING ही रहेगा अगर आप यहाँ पे ऑलरेडी मुझसे पहले पढ़ चुके हैं तो, ठीक है। क्यों रहेगा? बेस है रीजनिंग का, आपको ये चीज़ पता है। कोई भी एग्जाम हो फिफ्टी परसेंट तक, फोर्टी टू फिफ्टी परसेंट ये चैप्टर कैरी करता है। कैसे करता है? या तो डायरेक्टली करेगा कि अच्छा CODING DECODING के सवाल आपको देखने के लिए मिल जाएंगे, या फिर क्या चीज़ होती है, इनडायरेक्टली करता है। अब इनडायरेक्टली का मतलब क्या है? इनडायरेक्टली का मतलब ये है कि एनालॉजी, सीरीज, ये सब में ही ऑड वन आउट इसी कंसेप्ट पे आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अपकमिंग जो आपके सेशंस रहेंगे वो उसके ऊपर ही रहेंगे। पहले हम CODING DECODING करेंगे, उसके बाद एनालॉजी, फिर ऑड वन, इस ऑर्डर में हम चीज़ें कर रहे हो, ठीक है। हर एक चैप्टर को हम कवर करेंगे टाइप वाइज। तो क्या पता होना चाहिए आपको इस चैप्टर में? बिल्कुल पोजीशन वैल्यूज आपकी टिप्स पे होनी चाहिए, स्क्वायर्स आपको आने चाहिए, क्यूब्स आपको आने चाहिए, एकदम पोजीशन वैल्यूज टिप पे होंगी तभी आप इन क्वेश्चन को फटाफट कर पाओगे, याद करके ही इस सेशन, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं इस सेशन को। पहला सवाल फटाफट से बताओ, सवाल को तेजी से करना है, ठीक है। तो आपको दिखाई दे रहा है डी की पोजीशन वैल्यू आपको थ्री दिख रही है, जी की जो वैल्यू दी है वो आपको सिक्स दिखाई दे रही है, वन की जो वैल्यू है वो थर्टी एट है और उसने बोला है बता दो प्रेसिडेंट की वैल्यू क्या आएगी या फिर इसका कोड क्या होगा, ठीक है। अब देखते ही आपको पहली चीज़ क्लिक होनी चाहिए, डी थ्री है पर डी की पोजीशन वैल्यू तो फोर होती है, मतलब क्या दिखाई दिया आपको, माइनस वन दिखाई दिया।
फिर आपने देखा जी की पोजीशन वैल्यू सेवन है, वापस आपको माइनस वन दिखाई दे रहा है, फटाफट से फन को जोड़ लो। आपको पता है एन फोर्टीन है, एफ आपका सिक्स है, फोर्टीन प्लस सिक्स हो गया ट्वेंटी, ट्वेंटी प्लस यू की पोजीशन वैल्यू ट्वेंटी वन होती है, वैल्यू मिलेगी आपको बिल्कुल ही फोर्टी वन। पर हमें क्या दिखाई दे रहा है, हमें दिखाई दे रहा है थर्टी एट, मतलब माइनस थ्री हुआ है। कितने अल्फ़ाबेट है इसमें? बिल्कुल तीन अल्फ़ाबेट है, मतलब क्लियरली दिखाई दे रहा है हर एक की पोजीशन वैल्यू में से या तो माइनस वन कह लो या फिर आप बोलो कंप्लीट को जोड़ोगे और माइनस कर लो उसमें जितने अल्फ़ाबेट हैं उसे, ठीक है, क्लियर। <clears throat> सॉरी, सेम आप प्रेसिडेंट में जब चेक करोगे, अब यहाँ पे आपने देखा दो जगह आपको ज़ीरो दिख रहा है, तो हम फटाफट से बिना ज़्यादा समय बर्बाद किए इसे जोड़ के इसमें से कितना घटाना पड़ेगा, हमें पता है प्रेसिडेंट में कितने अल्फ़ाबेट है, थ्री सिक्स नाइन, मतलब माइनस नाइन करना पड़ेगा। माइनस नाइन करने के लिए आपको पता है आई की पोजीशन वैल्यू नाइन होती है, या तो नाइन को जोड़ो ही मत, सबको जोड़ के माइनस नाइन तो करना ही है, तो आई को जोड़ने की ज़रूरत आपको नहीं है, ठीक है। पी की पोजीशन वैल्यू कितनी है, सिक्सटीन है, आर है आपकी एटीन, फिर आपको दिखाई दे रहा है ई, दो ई दिखाई दे रहे हैं तो टेन हो जाएगा, फाइव प्लस फाइव हो गया आपका टेन। उसके बाद आपको दिखाई दे रहा है एस क्या होता है, नाइनटीन होता है, डी क्या होता है, फोर होता है, तो प्लस नाइनटीन, फिर आपको दिख रहा है प्लस फोर, उसके बाद आपको क्या दिखाई दे रहा है, उसके बाद दिख रहा है ये टी होता है ट्वेंटी, एन होता है फोर्टीन, ठीक है। तो ट्वेंटी प्लस फोर्टीन करोगे कितना मिलेगा, बिल्कुल आपको थर्टी फोर मिलेगा, ठीक है। जोड़ दो इन सबको फटाफट से, तो सोलह प्लस चार कितना हो गया बीस, बीस प्लस दस हो गया तीस, तीस प्लस थर्टी फोर हो गया आपका बिल्कुल सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर प्लस या तो ट्वेंटी कर लो, ठीक है, तो कितना मिलेगा एटी फोर, और फिर माइनस वन किया तो एटी थ्री मिलेगा, और एटी थ्री प्लस बिल्कुल एटीन करना है, ठीक है। तो अगेन एटी थ्री प्लस ट्वेंटी कर लोगे कितना मिल जाएगा वन ज़ीरो थ्री, और माइनस कर दोगे उसमें से टू, ठीक है, तो क्या मिलेगा आपको वन ज़ीरो वन मिलेगा। कहाँ दिखाई दे रहा है, डी में दिखाई दे रहा है, D is the right answer. Clear? बढ़े अगले सवाल की तरफ। यहाँ क्या दिया है, हाउस का कोड आपको दे रखा है, उसके बाद उसने कैसल का कोड आपसे पूछा है। जब डायरेक्टली आपको एक कोड में ही चीज़ें ख़त्म की गई हैं तो ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है, फटाफट से आपको पता है क्या क्या चीज़ें हो सकती है, पोजीशन वैल्यू को ऐड करके देख लो, उसमें कुछ प्लस माइनस हो रहा है क्या, उसके बाद नहीं हो रहा तो अपोजिट पे आ जाओ, उसमें कुछ प्लस माइनस हो रहा है क्या। हाउस में आपको दिखाई दे रहा है एच, अब या तो बोलते बोलते करो इस चीज़ को, इसको मैं आपके रेफरेंस के लिए लिख रही हूँ, ठीक है, अदरवाइज एग्जाम में आप इसे बोलते बोलते ही करोगे, ठीक है। एच की पोजीशन वैल्यू एट होती है, ओ फिफ्टीन होती है, यू आपको पता है ट्वेंटी वन होती है, एस होती है नाइनटीन और ई होता है आपका फाइव। आपको पता है ट्वेंटी वन प्लस नाइनटीन करोगे कितना मिलेगा, थर्टी प्लस टेन, फोर्टी हो गया, फोर्टी प्लस ये दिखाई दे रहा है कितना ट्वेंटी, कितना हो गया आपका सिक्सटी हो गया, और सिक्सटी प्लस एट कितना हो गया सिक्सटी एट हो गया, और सिक्सटी एट ही आपको दिखाई दे रहा है। कुछ नहीं किया उसने, बस पोजीशन वैल्यूज को जोड़ दिया है। अब कंपेयर करते जाना थोड़ा थोड़ा, ये 2019 में पूछा गया सवाल है कि 2023 तक आते आते उसने कितने ज़्यादा इवॉल्व हुआ है वो, ठीक है। अब कुछ क्वेश्चन ऐसे डेफिनेटली होंगे, देखो हर एक सवाल मैं आपसे कहूँगी पहले पॉज करना, ट्राई करना, देखना सॉल्यूशन आपका सही है या नहीं, क्या, क्योंकि यहाँ पे देखा गया कि कुछ बड़े प्यारे से क्वेश्चंस थे, ठीक है, जो कि देखने में एकदम ईजी लगेंगे, बट चांसेस हैं कि अगर सीजीएल या फिर किसी भी एग्जाम में पूछ ले तो आसान तो है बट गलत होने की संभावना बहुत ज़्यादा है, तो पॉज करके ही सॉल्यूशन देखना, ठीक है। फिर आपको क्या दिखाई दे रहा है, कैसल। अब यहाँ पे आपकी अप्रोच क्या रहेगी, जीरो फोर टू नाइन, हमें पता है यूनिट डिजिट अलग है, पूरा नंबर हम बिल्कुल नहीं जोड़ेंगे। हमें पता है सी की पोजीशन वैल्यू थ्री है, ए की पोजीशन वैल्यू वन है, एस में हम सिर्फ नौ जोड़ेंगे, उन्नीस है नौ जोड़ोगे, टी में ट्वेंटी है, जीरो जोड़ने की तो ज़रूरत नहीं है, एल की ट्वेल्व होती है तो टू जोड़ेंगे और ई की होती है आपकी फाइव। तो आपको पता है नाइन प्लस वन टेन हो गया, ज़ीरो हो गया, तो इसे जोड़ने की ज़रूरत नहीं है। फिर आपको पता है थ्री प्लस टू हो गया आपका फाइव और फाइव प्लस फाइव हो गया आपका टेन, तो यूनिट डिजिट आपको क्या मिलेगी, बिल्कुल ज़ीरो मिलेगी, ठीक है। कहाँ दिख रही है ज़ीरो, ए में दिख रही है। पूरा नंबर कभी नहीं जोड़ना, जब आपको ऑप्शन में चार अलग अलग यूनिट डिजिट देख रही है तो हम पूरा कैलकुलेशन कभी नहीं, ठीक है। अब देखो अगेन बहुत डायरेक्ट सा क्वेश्चन, पी ए एन टी का कोड है फिफ्टी वन, डॉग्स का कोड उसने आपसे पूछ लिया है, क्या करोगे, पोजीशन वैल्यू को जोड़ लो, क्या दिखाई दे रहा है, पी की सोलह होती है, ए की वन होती है, एन की चौदह होती है और टी की होती है बीस। सबसे पहले पता है सोलह प्लस चौदह करोगे कितना मिलेगा, तीस मिलेगा, थर्टी प्लस वन हो गया आपका थर्टी वन और ट्वेंटी प्लस थर्टी वन कितना होता है, बिल्कुल फिफ्टी वन होता है। फिफ्टी वन ही हमें दिखाई दे रहा है। Again sum of position values हमें दिखाई दे रहा है। डॉग्स का कोड उसने आपसे पूछा है, आपने देखा टू नाइन फाइव फोर, मतलब पूरा नहीं जोड़ना है, आप सिर्फ कितना करोगे, डी में हमें जोड़ना है फोर, ओ की पोजीशन वैल्यू होती है फिफ्टीन फाइव, टी की पोजीशन वैल्यू होती है सेवन और एस की पोजीशन वैल्यू नाइनटीन होती है, तो सिर्फ हम नाइन जोड़ेंगे, ठीक है। तो आपने क्या देखा, फाइव प्लस फोर हो गया नाइन, नाइन प्लस नाइन हो गया एटीन, एटीन मैं आपको पता है कहाँ पे आ गए, यूनिट डिजिट एट हो गई, एट प्लस सेवन हो गया फिफ्टीन, मतलब यूनिट डिजिट बिल्कुल फाइव दिखनी चाहिए, बी में दिख रही है, B is the right answer. Clear है ये बात, बढ़े आगे, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चंस में आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगाना, फटाफट फटाफट आप करते जाएंगे। अब ये आपका दो हज़ार तेईस में पूछा गया सवाल है, ठीक है। बिल्कुल हम चीज़ें क्या कर रहे हैं, टाइप वाइज कर रहे हैं। क्यों टाइप वाइज कर रहे हैं, क्योंकि पहले आपको, ताकि आप थोड़ा सा समझ पाओ कि चीज़ें किस तरीके से होती हैं। यहाँ पे क्या है, अल्फ़ाबेट को नंबर के फॉर्म में दिया है। पिछले जितने भी सवाल थे उसमें भी क्या है, अल्फ़ाबेट को कोड किया गया है नंबर के फॉर्म में, ठीक है। तो ये फर्स्ट टाइप है आपका। फिर उसने बोला है कोर्स का कोड फोर्टी सेवन है, मतलब यहाँ पे पोजीशन वैल्यूज़ को जोड़ के नंबर वाली फॉर्म में ही चीज़ें आपको मिलेंगी। तो वापस फटाफट से जोड़ लो। आपने देखा एफ की पोजीशन वैल्यू कितनी होती है, सिक्स होती है, ओ की पोजीशन वैल्यू होती है आपकी पंद्रह, आर की अठारह, सी की तीन और ई की होती है आपकी पाँच, ठीक है। क्लियर है ये बात। आपने क्या देखा, फाइव प्लस थ्री कितना हो गया, एट, एट प्लस आपको क्या करना है, एट के बाद आपको दिख रहा है एटीन, एटीन प्लस एट करोगे कितना मिलेगा, ट्वेंटी सिक्स मिलेगा। ट्वेंटी सिक्स प्लस सिक्स करोगे कितना मिलेगा आपको, बिल्कुल थर्टी टू मिलेगा। और थर्टी टू प्लस फिफ्टीन करोगे कितना मिलेगा, फोर्टी सेवन मिलेगा। यही वैल्यू तो रखी है, डायरेक्ट दिख रहा है, सम ऑफ पोजीशन वैल्यू रखा है, फ्लेवर का कोड उसने आपसे पूछा है। वापस आपने देखा एट फाइव टू जीरो, क्या हम पूरा जोड़ेंगे? बिल्कुल नहीं जोड़ेंगे। फ्लेवर में पता है हमें एफ की पोजीशन वैल्यू सिक्स है, एल ट्वेल्व है तो सिर्फ टू लिखना है हमें, ए वन है, फिर हमें पता है वी ट्वेंटी टू होता है, ओ होता है आपका पंद्रह तो सिर्फ हम पाँच जोड़ेंगे। फिर आपको दिखाई दे रहा है यू ट्वेंटी वन तो सिर्फ वन जोड़ना है, और आपको आर की पोजीशन वैल्यू एटीन पता है। यही चीज़ तो है, बिल्कुल थ्री सिक्स सेवन कंप्लीट हो गए, थ्री सिक्स सेवन बिल्कुल कंप्लीट हो गए। तो सबसे पहले क्या करो, जहाँ पे ज़ीरो हो रहा है उसे फटाफट से हटा दो, ठीक है। तो एट प्लस टू टेन है, पता है। फिर आपने देखा फाइव प्लस वन कितना हो गया, सिक्स, सिक्स प्लस टू हो गया एट, प्लस वन हो गया आपका नाइन, नाइन प्लस सिक्स बिल्कुल फिफ्टीन होता है। यूनिट डिजिट क्या दिखेगी, फाइव दिखेगी। किस में दिख रही है, सी में दिख रही है। C is the right answer. बढ़े आगे, देखो एक और प्यारा सा डायरेक्ट सा सवाल दो हज़ार इक्कीस में पूछा गया सवाल है। देखो अब ये देखते ही करोगे वापस आपको टैबलेट दिख रहा है, आपको पता है टी की पोजीशन वैल्यू ट्वेंटी है, ट्वेंटी दिख रही है, ए वन है, वन दिखाई दे रहा है, बी टू है, टू दिखाई दे रहा है, पर यहाँ से कंक्लूड नहीं करना। यही होता है कि हम सोचते हैं आप पूरा क्या चेक करना, सब में सामने सामने पोजीशन वैल्यू लिखी है तो चलो पोजीशन वैल्यूज को लिख दिया जाए। नहीं, आपने देखा लास्ट में आपको दिखाई दिया टी की पोजीशन वैल्यू ट्वेंटी होती है, पर यहाँ पे चालीस रखा हुआ है। मतलब जो पहले के अल्फ़ाबेट हैं उसमें तो सेम पोजीशन वैल्यू है, पर जो लास्ट में है उसमें इंटू टू हमें दिखाई देता है। सेम चीज़ आपने देखी, उसने आपसे पूछा है, बस एक का कोड दे रखा है, सेकंड का आपसे पूछा है। सबसे पहली चीज़ जो आपके दिमाग में आनी चाहिए वो ये होनी चाहिए कि लास्ट वाले में तो पोजीशन वैल्यू इंटू टू हो रहा है, एस नाइनटीन होता है, इंटू टू करोगे थर्टी एट दिखना चाहिए, लास्ट में थर्टी एट दिखना चाहिए। ये कैंसिल हो गया, ये भी कैंसिल हो गया, ठीक है। उसके बाद आपने देखा अपना फर्स्ट अल्फ़ाबेट, क्योंकि आपको पता है फर्स्ट वाले में सेम ही पोजीशन वैल्यू है, तो आपने क्या देखा आर की पोजीशन वैल्यू क्या होती है, एटीन होती है। देखो वापस देखते ही होने वाला सवाल, is the right answer, ठीक है। बस हड़बड़ी में गड़बड़ी आप ना करें। अगला सवाल, अब आ गए हम अपने सेकंड टाइप पे, ठीक है। अल्फ़ाबेट का कोड अल्फ़ाबेट के फॉर्म में ही रखा हुआ है। अगेन आपको अगर पोजीशन वैल्यूज आती है तो बड़े प्यार से आपके नंबर ले जाएंगे, ठीक है। बट हर एक क्वेश्चन डेफिनेटली पॉज करोगे, ट्राई करोगे, ठीक है। अब यहाँ पे क्या देख पा रहे हो, स्क्वायर का कोड आपको दे रखा है, डायरेक्टली ट्रायंगल का कोड पूछा है, मतलब एक कोड आपको चेक करना है। एस प्लस वन भी दिख रहा है, ठीक है, पहले आपको दिखाई दिया नाइनटीन प्लस वन होता है ट्वेंटी, फिर क्यू है और एस दिखाई दे रहा है। क्यू की पोजीशन वैल्यू कितनी होती है, सत्रह होती है, यहाँ पे दिखाई दे रहा है उन्नीस, कितना हुआ, प्लस टू हुआ। उसके बाद आपने देखा यू की पोजीशन वैल्यू ट्वेंटी वन है, एक्स दिखाई दे रहा है ट्वेंटी फोर, कितना हो गया, प्लस थ्री हुआ। फिर आपने आगे चेक किया ए की पोजीशन वैल्यू वन है, ई कितना है, फाइव है, कितना हुआ, प्लस फोर हुआ, ठीक है। फिर आपको क्या दिखाई दिया, आर की पोजीशन वैल्यू एटीन है, यहाँ पे आपको बिल्कुल ट्वेंटी थ्री दिखाई दे रहा है, प्लस फाइव हो रहा है, और लास्ट में क्या चीज़ हुई है आपकी, ई फाइव है, के इलेवन है, प्लस सिक्स हुआ है, मतलब नॉर्मल उसने plus one, plus two, plus three, plus four, plus five, plus six, ठीक है। अब फटाफट से आके ऐसा नहीं करना कि टी प्लस वन कर रहे हो, आर प्लस टू कर रहे हो, आई प्लस थ्री कर रहे हो, नहीं, पूरा कोड कभी नहीं निकालना। पहले ऑप्शन की तरफ आओ, ऑप्शन में आपके आपने देखा यहाँ पे भी यू टी एल है, यहाँ भी यू टी एल है, यू टी एल है, यू टी एल है, यहाँ तक चीज़ें जब कॉमन है तो इसे निकालना ही नहीं है। फटाफट से आओ अपने फोर्थ अल्फ़ाबेट। फोर्थ अल्फ़ाबेट क्या है यहाँ पे, बिल्कुल ए है, तो फोर्थ में क्या किया गया है, पहले में प्लस वन है, प्लस टू है, प्लस थ्री है, तो ए वन प्लस फोर ही किया जाएगा, फाइव मिलेगा। ई दिखना चाहिए, कहाँ दिख रहा है, ये कैंसिल हो गया, ठीक है। इसके बाद भी आगे सेम कंटिन्यू नहीं करना, आपको दिख रहा है एस आपका चारों ही जगह कॉमन था, पर अब हमें इस ऑप्शन को तो देखना ही नहीं है, ठीक है। फिर आपने देखा एन एम एम, मतलब यहाँ से भी एलिमिनेशन होगा, कौन सा अल्फ़ाबेट है, बिल्कुल छठा अल्फ़ाबेट है, छठे अल्फ़ाबेट यहाँ पे कौन सा है, तीन चार पाँच छः, जी सेवन प्लस कितना करना है, सिक्स करना है, कितना मिलेगा, तेरह मिलेगा। किसकी पोजीशन वैल्यू है, एम की पोजीशन वैल्यू है, ये भी कैंसिल हो गया। इन दोनों में अंतर है बस। अब लास्ट वाला, लास्ट पे आओगे मतलब ई पे आओगे, कितना जोड़ोगे, बिल्कुल तीन तीन छः सात और आठ, मतलब फाइव प्लस एट करोगे, कितना मिलेगा आपको, थर्टीन मिलेगा। एम की पोजीशन वैल्यू है, E is the right answer. Clear? पढ़ें आगे। देखो, in a certain code language apron का कोड आपको दे रखा है, स्टोव का कोड पूछा है, 2019 में पूछा गया सवाल है। आपने देखा ए वन प्लस वन दिखाई दिया, पहले आपको दिखाई दिया प्लस वन, पॉज करो, ट्राई करो, ठीक है, प्लस वन दिखाई दिया, फिर आपको दिखाई दिया प्लस टू, सिक्सटीन, एटीन दिखाई दे रहा है, फिर एटीन है, ट्वेंटी वन दिखाई दे रहा है, प्लस थ्री दिखाई दे रहा है, फिफ्टीन है, नाइनटीन दिखाई दे रहा है, प्लस फोर दिखाई दे रहा है, और लास्ट में आपने देखा फोर्टीन है, एटीन दिखाई दे रहा है, वापस प्लस फोर दिखाई दे रहा है। समझ पाए इस चीज़ को? और यही चीज़ जो बोलते हैं एग्जाम में गलती करवा देता है कि हमें लगता है अच्छा प्लस वन है, प्लस टू है, प्लस थ्री है, प्लस फोर है, तो प्लस फाइव ही होगा।
ठीक है, तो ये बड़ा प्यारा सा सवाल था। और देखना इसमें मोस्टली जो बोलते हैं ना कि एग्जाम प्रेशर में ऐसे सवालों में गलती हो जाती है जो कि बहुत आसान होते हैं। तो यहाँ पे अदरवाइज क्या करते हैं, अच्छा ई की पोजीशन वैल्यू फाइव है ना, तो हमें पता है पांच अल्फ़ाबेट है, लास्ट में प्लस फाइव कर दो, फटाफट से आते जे पे और टिक कर देते और ये गलत हो जाता। ठीक है, तो ये गलतियाँ नहीं करनी। उसने फोर्थ में भी प्लस फोर किया है, फिफ्थ में भी प्लस फोर किया है, तो फाइव प्लस फोर करोगे नाइन मिलेगा। कहाँ दिखाई दे रहा है, सी में दिखाई दे रहा है, C is the right answer. क्या बढ़े आगे, चलो सॉल्व करो इसे, बताओ जल्दी जल्दी से इसका आंसर। केज का कोड दे रखा है, नॉर्मल का कोड दे रखा है और जनरल का कोड दे रखा है। जब वो आपको दो कोड देता है तो आपको चीज़ें देखो, जब पैटर्न कंफर्म हो जाए ना तो चाहे जो कोड उसने आपसे पूछा है उसमें हम बिल्कुल फास्टली चीज़ें करते हैं, एलिमिनेट करते हैं ऑप्शन से, जितना पूछा होता है उतना निकालते हैं। ठीक है, बट हर जगह ये चीज़ आपको अप्लाई नहीं करनी है। ठीक है, तो यहाँ पे मतलब दो कोड दिए हैं तो उन्हें चेक करना है, उन्हें ऐसे नहीं सोचना ये तो इनने दे दिया है यूं ही। ठीक है, यूं ही कोई चीज़ नहीं होती। उसने केज का कोड दे रखा है, सी है, बी दिखाई दे रहा है, क्या हुआ, माइनस वन हुआ, ए वन है, डी दिखाई दे रहा है, कितना हुआ, प्लस थ्री हुआ। ठीक है, वन प्लस थ्री तो फोर होता है। फिर आपको दिख रहा है सेवन है, सिक्स दिखाई दिया, वापस माइनस वन हुआ, और बाद में आपको ई की पोजीशन वैल्यू फाइव है, कितना दिखाई दे रहा है, जी दिखाई दे रहा है, सेवन दिखाई दे रहा है, तो कितना हुआ है, बिल्कुल प्लस टू हुआ है। यही चीज़ हुई है, सी बिल्कुल minus one, A one plus three, फिर आपको वापस दिखाई दिया माइनस वन, ठीक है, और ई के बाद आपको दिखाई दिया यहाँ पे बिल्कुल जी। ठीक है, क्लियर है ये बात। फिर उसको आपको दिखाई दे रहा है नॉर्मल का कोड आपको यहाँ पे दे रखा है। नॉर्मल में हमें क्या दिखाई दे रहा है, एन है, एम दिखाई दे रहा है, वापस क्या हुआ आपका माइनस वन हुआ। ठीक है, फिर ओ क्या है, फिफ्टीन है, अब यहाँ पे ओ की जगह ओ ही दिखाई दे रहा है, यहाँ पे प्लस ज़ीरो हो गया। अब ये तो कोई लॉजिक नहीं फॉलो हो रहा, ऊपर भी हमें दिखाई दिया पहले प्लस थ्री फिर टू हो रहा है, मतलब माइनस वन माइनस वन, फिर आपको बीच में दिखाई दे रहा है प्लस थ्री और लास्ट में दिखाई दे रहा है प्लस टू, और यहाँ पे ये लॉजिक सेम आपका कंटिन्यू नहीं हो रहा, मतलब यहाँ से तो चीज़ें आपकी नहीं हो रही। उसने कोड पूछा है आपसे जनरल का, तो एक और चीज़ जो कि अगर आपको क्लिक होगी तो आपको क्या समझ में आएगा, अच्छा G E N E R A L, क्या ये आपको इन दोनों में मिल पा रहा है? ठीक है, ये होते हैं डायरेक्ट कोडिंग के सवाल। आपको दिखाई दे रहा है जी ई बिल्कुल यहाँ पे है, फिर एन है, ई का कोड हमें ऊपर मिल जाएगा, फिर आर ए एल, बिल्कुल सारे अल्फ़ाबेट का कोड हमें इन दोनों में मिल जाएगा। तो डायरेक्ट कोडिंग का सवाल बन सकता है। चेक क्या करोगे फटाफट से, इन दोनों में कॉमन क्या है, केज और नॉर्मल में कॉमन क्या है, आपको दिखाई दे रहा है ए कॉमन है, और आपको क्या दिखाई दे रहा है सी ए जी ई, तो यहाँ पे जी भी नहीं है, सी भी नहीं है, ठीक है, तो ए सिर्फ कॉमन है। सेकंड लास्ट में यहाँ पे कोड है डी, ए का कोड अगर हम सामने देखें डी है, और यहाँ पे हमें ए का कोड सामने सेम सेकंड पोजीशन पे डी दिख रहा है, मतलब सेम अल्फ़ाबेट का कोड सेम ही रखा है दोनों ही जगह पे, ठीक है। तो यहाँ से आपको क्या पता चलता है डायरेक्ट कोडिंग में क्या होता है, केज का कोड क्या दे रखा है, केज का कोड आपको दे रखा है, देखो D D F G, D D F G, फिर आपने देखा नॉर्मल का code N O R M A L, code दे क्या रखा है M O X, M O X, फिर आपको दिखाई दे रहा है क्यू डी एच, ठीक है। आपको कोड उसने पूछा किसका है, उसने आपसे पूछा है कि आप हमें बता दो जनरल का कोड क्या होगा, ठीक है। तो जी का कोड बताओ कहाँ से मिलेगा, बिल्कुल यहाँ से मिलेगा। जी का कोड क्या दे रखा है, एफ दे रखा है। फिर आपको दिख रहा है ई का कोड क्या है, ई का कोड बिल्कुल हमें जी दिखाई दे रहा है, तो इन दोनों जगह पे आपका क्या आ जाएगा, इन दोनों जगह पे आ जाएगा जी। पूरा मैं आपको लिखा लिख के दिखा रही हूँ, बट एग्जाम में अगेन आप एलिमिनेशन के थ्रू जाओगे, ठीक है। कंफ्यूजन ना रहे इसलिए जनरल का कोड हम पूरा लिख रहे हैं, बट एग्जाम में आपको एलिमिनेशन करके जो जो चीज़ें चाहिए सिर्फ उसका कोड लिख के खत्म कर दोगे, ठीक है। लिखना भी नहीं है, बस देखना है अच्छा इसका कोड ये है, फटाफट से कंपेयर करके गलत करके आगे बढ़ना, ठीक है। जो ऑप्शन गलत है उसे गलत करके आगे बढ़ना। चलो उसके बाद आपको दिखा एन, एन कहाँ से मिलेगा, एन बिल्कुल यहाँ फर्स्ट से मिल जाएगा। क्या कोड है उसका, एम है, एन का मतलब एम है। आर दिखाई दे रहा है, आर का मतलब एक्स है, ए का मतलब क्या दिखाई दे रहा है, डी है, और एल का मतलब बिल्कुल आपका एच है। तो आपको सबसे पहली बात लास्ट में दिखना चाहिए डी एच। अगर आप एलिमिनेशन के थ्रू जाते तो आपको सिर्फ डी में ही दिख रहा है, बाकी जगह नहीं दिख रहा। क्लियर? तो ये हो गया आपका डायरेक्ट कोडिंग का सवाल। बढ़े अगले सवाल की तरफ। I hope this is clear. चलो होस्ट का कोड उसने आपको दे रखा है, उसने बोला है बता दो फायर, फायर्ड का कोड भी दे रखा है, दो अल्फ़ाबेट्स का कोड आपको यहाँ पे दो वर्ड्स का दे रखा है, राइफल का कोड उसने आपसे पूछा है, ठीक है। तो सबसे पहले आप देखोगे जी सेवन है, टेन दिखाई दे रहा है, कितना हुआ, प्लस थ्री हुआ। फिर आपने देखा एट है, थ्री दिखाई दे रहा है, मतलब एट है, थ्री दिखाई देना चाहिए आपको, तो कितना हुआ आपका, बिल्कुल माइनस फाइव हुआ। फिर आप आगे गए, आपने देखा फिफ्टीन है, एटीन दिखाई दे रहा है, वापस क्या हुआ बताओ, प्लस थ्री हुआ। आगे गए, एस नाइनटीन है, फोर्टीन दिखाई दे रहा है, कितना हुआ, वापस माइनस फाइव हुआ।
और लास्ट में आपने देखा ट्वेंटी है और ट्वेंटी थ्री दिखाई दे, मतलब वापस आपका प्लस थ्री हुआ है, ठीक है। सीरीज दिखाई दे रही है plus three minus five plus three minus five. फटाफट से अगर चेक करते सिक्स प्लस आपको वापस थ्री नाइन मिलता, नाइन माइनस फाइव करोगे फोर मिलेगा, eighteen plus three twenty one, again E कितना होता है फाइव, और आपको दिखाई दे रहा है जेड, मतलब कहाँ जाना है, बिल्कुल माइनस फाइव किया है। अब देखो ये होता है रिवर्स वाला, माइनस करोगे, अब मुझे एक बात बताओ, ई में से माइनस फाइव करोगे, ई की पोजीशन वैल्यू फाइव है, कुछ स्टूडेंट्स इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं, तो ई की पोजीशन वैल्यू फाइव है आपकी, ठीक है। तो फाइव अगर आप में फाइव में से आप माइनस फोर करोगे कितना मिलेगा, वन मिलेगा। किसकी पोजीशन वैल्यू है, ए की पोजीशन वैल्यू है। और ए के बाद सीरीज वापस हम रिवर्स में ही जाते हैं कि ए के बाद माइनस वन कर रहे हो तो जेड पे आओगे, जेड में माइनस वन करोगे तो वाई पे आओगे, समझ पाए, इसलिए माइनस वाई, माइनस फाइव कर रहे हो तो जेड आता है, ठीक है। <clears throat> सॉरी, सेम आपको दिखाई दे रहा है फोर है, सेवन दिखाई दे रहा है, प्लस थ्री हो रहा है, ठीक है। पैटर्न कंफर्म है। अब थोड़ा सा ऑप्शन की तरफ से आके एलिमिनेशन करके करेंगे, पूरा पूरा सॉल्व नहीं करना। तो आप यहाँ पे क्या देखोगे, सबसे पहले अल्फ़ाबेट <clears throat> you है, वी है, यू है, पी है, तो आपको पता है आर है, एटीन है, कितना करना है, प्लस थ्री करना है, ट्वेंटी वन मिलेगा। ये दोनों ऑप्शन आपके कैंसिल हो गए। इसके बाद सेकंड ही निकाल लोगे तो काम बन जाएगा। सेकंड आपको दिखाई दे रहा है आई, आई में कितना करना है, आपको दिखाई दे रही है पोजीशन वैल्यू नाइन, माइनस फाइव करोगे फोर मिलेगा। किसकी पोजीशन वैल्यू है, डी की पोजीशन वैल्यू है, तो सेकंड पोजीशन पर बिल्कुल आपको डी दिखना चाहिए, ठीक है। आगे बढ़े, देखो स्लोली का कोड उसने आपको दे रखा है, फ्रेंड का कोड उसने आपको दे रखा है, उसने बोला है बोरिंग का कोड आप बता दीजिए, ठीक है। क्या कर सकते हो बताओ, पोजीशन वैल्यू के अलावा और कुछ कर सकते हो क्या इसमें, नहीं कर सकते ना, तो जल्दी से बताओ। एस की पोजीशन वैल्यू नाइनटीन होती है, प्लस वन कर रहे हो, दिखाई दे रहा है ट्वेंटी। स्लोली का कोड ये है, ठीक है। एल की पोजीशन वैल्यू ट्वेल्व होती है, हमें दिखाई दे रहा है थर्टीन प्लस वन है, ठीक है। अगेन आपको दिखाई दिया प्लस वन। फिर आपने देखा फिफ्टीन है, फोर्टीन दिखाई दे रहा है, माइनस वन हो गया। फिर आपने देखा ट्वेंटी थ्री है, ट्वेंटी फोर दिखाई दे रहा है, कितना हो गया, प्लस वन हो गया। ट्वेल्व है, थर्टीन दिखाई दे रहा है, वापस प्लस वन हुआ है, और आपको देख रहा है ट्वेंटी फाइव है, ट्वेंटी सिक्स दिखाई दे रहा है, मतलब वाई प्लस वन करोगे जेड मिलेगा, वाई का अगला अल्फ़ाबेट जेड होता है। फटाफट से यहाँ से कंक्लूड ये नहीं करना, अच्छा कितने अल्फ़ाबेट थे, पहले दो में हुआ आपका प्लस वन, फिर हुआ माइनस वन, और फिर सब में हो गया प्लस वन, ठीक है। आप आना है आपको फटाफट से अपने सेकंड कोड की तरफ। आपने देखा एफ थ्री दिखाई दे रहा है, प्लस वन हुआ है, आर एस दिखाई दे रहा है, आई की जगह एच दिखाई दे रहा है, ठीक है। माइनस वन कहाँ हुआ था, थर्ड अल्फ़ाबेट में यहाँ पे हुआ।
बाकी सब में प्लस वन हुआ। सेम आपने देखा फ्रेंड में, यहाँ पे क्या हुआ आपका? प्लस वन प्लस वन, यहाँ पे आपको दिखाई दिया माइनस वन। तो बस यहाँ से क्वेश्चन को ख़त्म नहीं करना। आपने देखा ई है ना, आपको फाइव वैल्यू दिखाई दे रही है, वहाँ पे डी दिखाई दे रही है, यहाँ पे भी माइनस वन हुआ है इसमें। अब एक बात बताओ, ऐसा क्यों हुआ कि पहले तो सिर्फ एक ही अल्फ़ाबेट में माइनस वन हुआ और यहाँ पे दो अल्फ़ाबेट में? अब ये देखो किसमें माइनस वन हुआ, ओ, आई और ई। ओ, आई और ई क्या है? वॉवल्स हैं, ठीक है। तो क्या लॉजिक यहाँ पे लगा है कि वॉवल्स जो हैं उसमें तो उसने किया है माइनस वन और जो आपके कॉन्सोनेंट हैं उसमें उसने बिल्कुल प्लस वन किया है। क्लियर है ये बात? तो बस कितना देखोगे आप, फटाफट से आओ ऑप्शन की तरफ। आपको पता है माइनस वन कहाँ कहाँ होना है, यहाँ पे और यहाँ पे, मतलब सेकंड और फोर्थ में माइनस वन होगा तो fifteen minus one fourteen second position पे एन दिखना चाहिए, ये गलत हो गया, बाकी यहाँ पे बिल्कुल दिखाई दे रहा है, ठीक है। फोर्थ पे क्या देखना चाहिए, वापस nine minus one eight, H दिखाई देना चाहिए। कहाँ दिखाई दे रहा है, यहाँ पे दिख रहा है जे, गलत हो गया, यहाँ पे बिल्कुल एच दिख रहा है और यहाँ पे भी एच दिख रहा है। अब देख लो इन दोनों में कॉमन क्या है, C N S H O तक चीज़ें कॉमन है, बस लास्ट वाला अलग है। तो आप सिर्फ क्या करोगे, डी क्या है, कॉन्सोनेंट है, प्लस वन करोगे, बिल्कुल सॉरी सॉरी बोरिंग पे आ रहे हैं हम, बोरिंग का कोड पूछ रहा है तो जी प्लस वन करोगे, क्या मिलेगा, एच मिलेगा, बी में दिख रहा है। क्लियर? ठीक है, पढ़ें आगे। देखो अब फटाफट से इसका कोड बताओ, लिखने की ज़रूरत नहीं है, अब बोलते बोलते करते हैं, ठीक है। टी है, ट्वेंटी है, आपको दिखाई दे रहा है ट्वेंटी वन, प्लस वन है, आर है, क्यू दिखाई दे रहा है, सिर्फ इतना लिखेंगे कितना हो रहा है, प्लस वन दिखाई दिया, प्लस वन के बाद एटीन है, सेवनटीन दिखाई दे रहा है, ठीक है, माइनस वन हुआ है। फिर आगे गए, ट्वेंटी वन है, ट्वेंटी टू दिखाई दे रहा है, वापस प्लस वन हुआ है और आगे जाके आपको दिखाई दे रहा है टी ट्वेंटी है, आपको दिखाई दे रहा है एस नाइनटीन, माइनस वन हुआ और लास्ट में वापस आपका एच एट था, I nine है, वापस प्लस वन हुआ है, मतलब plus one minus one plus one minus one और हमें दिखाई दिया वॉवल्स आपका एक ही था बट सेम सीरीज आपकी फॉलो हुई है। मतलब ऐसा तो नहीं होगा कि वॉवल के लिए अलग कोड है, कॉन्सोनेंट के लिए अलग। फटाफट से चेक करना चाहते हो चाहो तो एफ प्लस एफ सिक्स है, सेवन दिखाई दे रहा है, प्लस वन हुआ, नाइन है, एट दिखाई दे रहा है, एटीन है, नाइनटीन दिखाई दे रहा है, नाइनटीन है, एटीन दिखाई दे रहा है, टी ट्वेंटी है, ट्वेंटी वन दिखाई दे रहा है। नंबर्स दिखने चाहिए, ठीक है, ऐसा नहीं है कि नंबर्स दिख नहीं रहे, बोलते ही आपको पता चलना चाहिए इसकी पोजीशन वैल्यू ये है। बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होगी ये चीज़ आपकी हर एक एग्ज़ाम के लिए अगर एक बार पोजीशन वैल्यूज़ आपने याद कर ली तो, ठीक है। और बहुत अच्छे से समझाई गई है कि कैसे याद कर सकते हो। एक बार जब वो चीज़ समझ गए तो बाद में तो ये होगा कि जब मल्टीपल टाइम उसे अप्लाई करोगे ना तो रट ही जाएंगी, ठीक है। तो यहाँ पे देखो क्या देख पा रहे हो, उसने आपसे बोला है वाइट का कोड बता दो। सबसे पहले आपको पता है डब्ल्यू है, क्या चीज़ होने वाली है, पहले प्लस वन होगा, प्लस वन करोगे एक्स मिलेगा, ये दो कैंसिल हो गए।
अब आपने क्या देखा, 2023 में पूछा गया सवाल है ये, ठीक है। उसके बाद आपको क्या दिखाई दे रहा है, सेकंड ही अलग है, तो आपको पता है एच एट है, माइनस वन करोगे सेवन दिखेगा, जी की पोजीशन वैल्यू है, C is the right answer, ठीक है। बढ़े आगे, देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्रांड का कोड दे रखा है, टावर का कोड दे रखा है, उसने बोला है स्टडी का कोड आप बता दो। डी की पोजीशन वैल्यू टू दिखाई दे रही है आपको, प्लस टू कर रहे हो फोर दिखाई दे रहा है, आर एटीन है प्लस टू कर रहे हो ट्वेंटी दिखाई दे रहा है, ए वन है, यहाँ पे हुआ है आपका माइनस टू, माइनस वन करोगे तो जेड, माइनस टू करोगे तो वाई, माइनस करोगे मतलब रिवर्स में जाओगे, ठीक है। एन फोर्टीन है सिक्सटीन दिखाई दे रहा है, डी फोर है सिक्स दिखाई दे रहा है। अब वापस ये कंक्लूड नहीं कर रहा कि बीच वाले में तो क्या हुआ, बीच वाले में तो माइनस टू हुआ, बाकी सब में प्लस टू, ठीक है। कंक्लूड जल्दी नहीं करो, फटाफट से टावर का कोड देखो। आपने देखा ट्वेंटी है, ट्वेंटी टू दिखाई दिया, फिफ्टीन है और आपको यहाँ पे सेकेंड अल्फ़ाबेट में ही थर्टीन दिख गया। कंफर्म हो गई बात, क्या किया गया है, कॉन्सोनेंट में तो प्लस टू कर रहा है वो, कॉन्सोनेंट में तो प्लस टू कर रहा है और वॉवल में बिल्कुल वो माइनस टू कर रहा है, ठीक है। तो उसने आपसे बोला स्टडी का कोड बता दो। सबसे पहले आपने क्या देखा, यहाँ पे you we you we तक चीज़ें कॉमन है, सबसे पहले आप जाओ अपनी वॉवल वाली चीज़, ठीक है। यू आपका कितना है, यू है आपका ट्वेंटी वन पोजिशन वैल्यू होती है। क्या करना है वॉवल में, माइनस टू करना है, तो twenty one minus two nineteen. जल्दी बताओ कहाँ दिखाई देता है नाइनटीन, एस में दिखाई देता है कि नहीं, एस में नाइन दिखाई देता है या नहीं, ये चीज़ दिखती है, ये एस है तो ये बिल्कुल नाइन है, ये चीज़ आपको नाइन कहाँ दिखाई देती है, एस में दिखाई देती है और आई में दिखाई देती है, ठीक है। तो नाइनटीन पोजीशन वैल्यू आपको दिखनी चाहिए, कहाँ देख पा रहे हो बीच में, अब देखो यही तो था, मिड में हमें नाइनटीन दिखना चाहिए था, मतलब एस दिखना चाहिए था, यहाँ से ही सवाल आपका खत्म हो गया, ठीक है। So B is the right answer. बढ़िया, अगले सवाल की तरफ देखो, टर्मिनेटर का कोड दे रखा है, सुपरमैन का कोड दे रखा है, उसने आपसे एवेंजर्स का कोड पूछा है, 2023 में पूछा है, ठीक है। तो सबसे पहली चीज़ आप देखोगे टर्मिनेटर, यहाँ पे इतना डेफिनेटली देखते ही क्लिक हो रहा है कि अल्फ़ाबेट तो सेम है, सुपरमैन के कोड में भी टर्मिनेटर के कोड में भी, बस इन्हें घुमा फिरा दिया है, ठीक है। तो आपने क्या देखा, T E R M I, ठीक है, और यहाँ से जाओगे तो एन ए टी ओ आर, यही तो हुआ है। जो फर्स्ट वाली चीज़ है, ये जो फर्स्ट हाफ वाली चीज़ है, ये आपको बिल्कुल लास्ट में सीधी सीधी लिखी दिख रही है, और एन ए टी ओ आर जो सेकेंड हाफ है वो बिल्कुल आप यहाँ से ही कंटिन्यू करके जाओगे लेफ्ट की तरफ, ठीक है। बस उसे पढ़ देना है उस स्पेलिंग को, ठीक है, ऐसे कॉम्प्लिकेट नहीं करना, ये इस पोजीशन पे आया, ये इस पोजीशन में आया, आपको पता है। अच्छा, दस अल्फ़ाबेट थे यहाँ पे, तो पांच तो चले गए सीधे सीधे लास्ट में, और बाकी की स्पेलिंग बिल्कुल राइट से पढ़ते हुए आ जाओ लेफ्ट में, ठीक है। फिर आपने देखा सुपरमैन, सुपरमैन में कितने अल्फ़ाबेट हैं? बिल्कुल चार और चार, आठ हैं। अब चार और चार को वापस आधे में जब आपने बांटा, चार चार का पेयर बनेगा, तो एस यू पी ई तो बिल्कुल लास्ट पे चले गए सीधे सीधे, और R M A N spelling complete करते हुए आ जाओ राइट से लेफ्ट की तरफ, ठीक है। सेम उसने बोला एवेंजर्स का कोड बता दो। एवेंजर्स में भी आपको पता है आठ है, तो सबसे पहले ए वी ई एन, ये तो सीधा सीधा लास्ट में चला जाएगा, तो यहाँ पे ए वी ई एन बिल्कुल दिख रहा है, यहाँ पे ए वी ई एन बिल्कुल दिख रहा है, यहाँ पे ए वी एन ई हो गया, गलत हो गया, और यहाँ पे तो जी ही आ गया, तो ये चीज़ भी गलत हो गई। ए वी एन ई जब आपका ए वी ई एन जब आपका हो चुका है तो बस जी ई आर एस आना चाहिए जब आप राइट से लेफ्ट में आओ। तो यहाँ तो जी आर दिखाई दे रहा है, यहाँ पे बिल्कुल जी ई आर एस दिख रहा है, B is the right answer. Clear? बढ़े आगे। देखो स्टोरी का कोड दे रखा है, म्यूजिक का कोड दे रखा है, प्रिंट का कोड आपसे पूछा गया है, अगेन अल्फ़ाबेट कोडिंग का एक और सवाल, ठीक है। एस के बाद आपको दिखाई दिया जेड, अब यहाँ से तो क्या दिखाई दे रहा है कि वैल्यू काफ़ी तेज़ी से बढ़ी, एस नाइनटीन है, आपको प्लस सेवन दिखाई दे रहा है, ठीक है। एम यहाँ पे थर्टीन है, पर यहाँ तो कुछ माइनस हुआ है, तो हल्का सा लग रहा है कि डायरेक्ट प्लस तो नहीं हो रहा, इतनी बात कंफर्म है। स्टोरी और म्यूजिक मिला के प्रिंट मिल रहा है क्या? पी तो किसी में भी नहीं है, तो डायरेक्ट कोडिंग का भी सवाल नहीं है, ठीक है। हमें पी मिल ही नहीं पाएगा, तो हमने देखा अच्छा स्टोरी है, स्टोरी का कोड आपको दे क्या रखा है? स्टोरी का कोड दे रखा है Z S P U T, ठीक है। पोजीशन वैल्यूज आपको पता है, एस की नाइनटीन है, टी की ट्वेंटी है, ओ की फिफ्टीन है, आर की एटीन है, वाई की ट्वेंटी फाइव है, यहाँ दिख रहा है twenty six, nineteen, sixteen, twenty one और ट्वेंटी। अब कुछ देख पा रहे हो क्या? बताओ, अब कोई चीज़ क्लियर दिख रही है क्या? दिखनी चाहिए, नहीं दिख रही तो गलत बात है, मतलब बेसिक सेशन नहीं देखते हो, ठीक है। ऐसी चीज़ें आपको बिल्कुल दिखनी चाहिए। नाइनटीन प्लस वन ट्वेंटी दिखना चाहिए, twenty plus one twenty one, fifteen plus one sixteen, eighteen plus one nineteen, twenty five plus one twenty six. Practice session यहाँ नहीं हो रहे तो प्रैक्टिस तो नहीं छूटी है ना। प्लस वन दिखाई दे रहा है, क्रॉस में दिखाई दे रहा है, सेम आपने देखा म्यूजिक में, अब लिखना नहीं है इसको, जैसे ही पैटर्न पता चल गया, एम प्लस वन एन दिख रहा है लास्ट में, यू प्लस वन वी दिख रहा है, एस प्लस वन टी दिख रहा है, आई प्लस वन जे दिख रहा है, सी प्लस वन डी दिख रहा है। ऐसे ही question C G L, C H S L में भर भर के पूछे जाते हैं। कभी वो माइनस वन प्लस वन की सीरीज चला देता है, कभी ऑल्टरनेट, कभी प्लस फोर चला देता है। मोस्ट रिपीटेड टाइप है ये आपका, ये नहीं सोचना क्योंकि आपका SSC GD में पूछा है तो और जगह नहीं पूछा, ठीक है। फिर आपको पता है प्रिंट में आपको सिर्फ इतना करना है, अच्छा पी है प्लस वन यहाँ पे दिखेगा, ठीक है। सिक्सटीन प्लस वन कितना होता है, सेवनटीन होता है, क्योंकि पोजिशन वैल्यू है, ये गलत हो गया। फिर देखो आप इसके बाद अगला आर प्लस वन यहाँ पे दिखाई देगा, एस, एस कहाँ दिखाई दे रहा है, अब देखो यहाँ दिख रहा है, यहाँ दिख रहा है, ये भी कैंसिल हो गया। इन दोनों में कंपेयर कर लो, सेकंड वाले से काम बनेगा।
ठीक है, तो क्या करो, सेकंड स्टार्टिंग से सेकंड मतलब लास्ट से सेकंड वाले में प्लस टू करना है। फोर्टीन प्लस टू सिक्सटीन होता है, पी की पोजीशन वैल्यू होती है। कहाँ दिखाई दे रही है? बिल्कुल लास्ट के सेकंड से आपको सेकंड वाला मिलेगा, ठीक है। प्लस वन की सीरीज चल रही है, सॉरी, तो प्लस वन करोगे, एन फोर्टीन है, प्लस वन करोगे फिफ्टीन मिलेगा, ओ दिखना चाहिए, is the right answer, ठीक है। बढ़े आगे, चलो सारी जगह प्लस वन ही किया था ना पहले भी, पी क्यू आर एस, बिल्कुल। चलो अगला सवाल, ट्रैवल का कोड दे रखा है, पॉलिसी का कोड दे रखा है, फैमिली का कोड आपसे पूछा गया है, तो पूछा गया है तो बताना तो पड़ेगा ही, या बिना बताए तो मार्क्स नहीं मिलेंगे। जल्दी से बताओ, पॉज करो, ट्राई करो। टी है, जी दिखाई दे रहा है, आर है, आई दिखाई दे रहा है, क्या दिखाई दे रहा है बताओ जल्दी से। अपोजिट दिखाई दे रहा है कि नहीं दिखाई दे रहा, टिप्स पे है कि नहीं, इंडियन रेलवे, जीटी का ग्रेट, ठीक है, ये सब चीज़ें बोलते ही याद आती हैं या नहीं, बी का वाई अपोजिट होता है। अब देखो आनी चाहिए, बहुत सारे एग्जाम्स आ रहे हैं, ठीक है। डायरेक्ट दिख रहा है, टी का अपोजिट जी होता है, आर का अपोजिट आई होता है, ए जेड वी ई, ई का वी और एल का ओ, लोल, ठीक है, लाफ आउट लाउड। आपको क्या दिखाई दे रहा है? फैमिली, फैमिली में एफ का अपोजिट क्या होता है? यू होता है। बस यहीं से सवाल खत्म हो गया, वो बस बोलना चाह रहा था। पैटर्न आप ढूंढ लो, मार्क्स हम आपको दे देंगे, पूरा नहीं निकलवा, ठीक है। चलो अगला सवाल, ब्रोकन का कोड दे रखा है, रैशेस का कोड दे रखा है, कॉन्फर का कोड उसने आपसे पूछ लिया, तो जल्दी से बताओ, डी ई दिखाई दे रहा है, ठीक है, टू है, फाइव दिखाई दे रहा है, प्लस थ्री हुआ, प्लस थ्री दिखाई दिया, फिर आपने देखा एटीन है, ट्वेंटी वन दिखाई दे रहा है, वापस प्लस थ्री हुआ, ओ है, फिफ्टीन है, यहाँ पे नाइनटीन दिखाई दिया, प्लस फोर हो गया, दो बार प्लस थ्री दिखाई दिया, फिर आपको दिखाई दिया प्लस फोर। आगे गए, के इलेवन है, फिफ्टीन दिखाई दे रहा है, वापस प्लस फोर दिखाई दे रहा है, बताओ दिखाई दे रहा है कि नहीं? नहीं दिखाई दे रहा, मतलब पोजीशन वैल्यू नहीं याद की, अगली बार याद करके, ठीक है, क्योंकि आगे के चैप्टर्स में भी ज़रूरत पड़ने वाली है, एग्जाम में भी ज़रूरत पड़ने वाली है। ई की पोजीशन वैल्यू फाइव है, टेन दिखाई दे रहा है, वापस हुआ प्लस फाइव, और लास्ट में आपने देखा ना एन की पोजीशन वैल्यू फोर्टीन होती है, एस होता है आपका नाइनटीन, वापस प्लस फाइव, मतलब प्लस थ्री दो बार, फिर प्लस फोर दो बार, प्लस फाइव दो बार। सेम चीज़ फटाफट से यहाँ से चेक करोगे तो दिखाई देता आपको एटीन, यहाँ पे दिखाई देता आपको ट्वेंटी वन, मतलब प्लस थ्री हुआ, वन प्लस थ्री दिखाई दिया, फिर नाइनटीन प्लस फोर दिखाई दिया ट्वेंटी थ्री, फिर आपको दिखाई दिया eight plus four twelve, E plus बिल्कुल फाइव आपको टेन दिखाई दिया, और नाइनटीन प्लस फाइव आपको ट्वेंटी फोर दिखेगा। पैटर्न कंफर्म हो गया। फटाफट से थोड़ा सा ऑप्शन की तरफ आओ तो आपको दिखाई देगा लास्ट वाले पे, या तो आप चले जाओ डायरेक्टली, ठीक है। कॉन्फर का कोड पूछा है, आर में क्या होना है, एटीन प्लस फाइव होगा, एटीन प्लस फाइव कितना होता है, ट्वेंटी थ्री होता है। डब्ल्यू में दिखना चाहिए, डब्ल्यू में, इस डब्ल्यू में आपको थ्री दिखना चाहिए और एम में भी थ्री दिखना चाहिए, तो ये होता है तेरह, ये होता है तेईस, ठीक है, ये तीन आपको दिखना चाहिए। चलो एक्स आपको पता है, आर ट्वेंटी थ्री, लास्ट बिल्कुल ट्वेंटी थ्री से होगा। देखो यहाँ से क्वेश्चन खत्म होगा, सॉरी सॉरी डब्ल्यू डब्ल्यू।
देखो यहाँ से क्वेश्चन में आपके ये ऑप्शन भी कट गया और ये भी कट गया। डब्ल्यू दो जगह बिल्कुल दिख रहा है, तो यहाँ पे आप क्या करो, कॉमन देख लो, एफ आर, एफ आर मतलब इससे आपका आंसर निकलेगा, इन दो से निकल जाएगा, आर जे और यहाँ पे एस के दिखाई दे, ठीक है। मतलब आपको क्या करना है, प्लस फोर करके देखना है, तो ट्वेंटी थ्री प्लस फोर कर लो या फिर ट्वेल्व प्लस फोर, सॉरी कॉन्फर में देखना है हमें, ठीक है, हम गलती से इस कोड में देख रहे हैं, मतलब एन में प्लस फोर कर लो, फोर्टीन प्लस फोर कितना होता है, एटीन होता है। आर दिखना चाहिए आपको अपना third alphabet, C is the right answer, यहाँ पे नाइनटीन दिख रहा था, या फिर आप करते सिक्स और सिक्स प्लस कितना करते, बिल्कुल आप फोर करते तो भी आपको यहाँ पे इलेवन दिख रहा था और यहाँ पे बिल्कुल टेन दिख रहा था जी, ठीक है। बढ़े आगे, चलो ये क्वेश्चन अब ऐसे हैं कि देखते ही बताने वाले क्वेश्चन, बहुत अच्छे से समझ चुके हैं हम इस चीज़ को। उसने आपसे पूछा है, फाइनली आप जब भी आपके चाइनीज़ कोडिंग वाले क्वेश्चंस होते हैं, आप बस लास्ट में आके क्या देखते हो, उसने पूछा क्या है। उसने पूछा आपसे कार्ट का कोड आप बता दीजिए। जब एक ही आपसे एलिमेंट पूछा जाता है तो आपको क्या पता है, या तो एलिमिनेशन से हो जाएगा या फिर कॉमन वाली चीज़ से हो जाएगा, ठीक है। क्या मतलब है इसका, ये मतलब है सिर्फ इसका कि पहले आपको देखना है कार्ट का जो कोड दिया गया है वो आपको मिलेगा कहाँ से। आपने देखा कार्ट लाइट का कोड दे रखा है स्ट्रॉ हैंडल, फिर प्लग लाइट का कोड दे रखा है टोज हैंडल। अब इन दोनों में आप सबसे पहली चीज़ क्या देखोगे, जब बात हुई आपकी कार्ट लाइट की, जब बात हुई आपकी कार्ट लाइट की और बात हुई आपकी प्लग लाइट की, दोनों में ही क्या कॉमन है, इसमें भी लाइट है और इसमें भी लाइट है, दोनों में लाइट है, मतलब जब लाइट दोनों जगह सेम है तो दो जगह एक ही कोड रखा होगा, बात क्लियर है। जब दो जगह एक ही कोड रखा होगा तो आपको पता है कि डेफिनेटली आप कार्ट का कोड निकाल लोगे। कैसे निकाल लोगे, स्ट्रॉ हैंडल टोज हैंडल, दो जगह जब हैंडल दिख रहा है तो आपको पता है ये जो हैंडल कोड रखा है ना वो लाइट का ही कोड है, क्योंकि दो जगह लाइट है, ठीक है। तो हैंडल जब लाइट का कोड है आपको पता है, तो दूसरा स्ट्रॉ जो है वो तो कार्ट का ही कोड है ना, तो B is the B is the right answer. समझ पाए ये चीज़ कब हो गई, जब आपको पता था कि दो एलिमेंट थे, दो जो कोड आपको दे रखे थे उसमें सिर्फ कार्ट एक जगह था, ठीक है, ये बात हो गई। इसी में अगर आप जाओ, इसी में आप बोलते नहीं हमने तो पूरा सवाल पढ़ा और पूरा सवाल पढ़ के हमें दिखाई दिया, एक और चीज़ भी तो उसने दी थी, कार्ट प्लग का कोड, कार्ट प्लग का कोड दिया था उसने टो स्ट्रॉ। तो यहाँ से भी आप क्या करते हैं, आप देखते, आप क्या चीज़ देखते कि यहाँ पे तो है कार्ट प्लग और यहाँ पे तो है कार्ट लाइट। अब यहाँ पे इन दोनों में सिर्फ कार्ट ही कॉमन है, ठीक है। जब दोनों जगह सिर्फ कार्ट ही कॉमन है तो जो कोड दिया होगा वो दोनों जगह कोई एक कोड होगा जो दोनों में आ रहा है, क्योंकि लाइट और प्लग तो कॉमन नहीं है, सिर्फ कार्ट कॉमन है। तो यहाँ से भी जब कोड देखते तो स्ट्रॉ हैंडल दिखता और आपको दिखता टो स्ट्रॉ, तो दोनों जगह कॉमन क्या था, स्ट्रॉ था, वहाँ से भी कोड स्ट्रॉ आता। बहुत प्यारा सवाल कि उसने भाई दोनों ही चीज़ें आपको एक साथ दे दी, बट जब आपको दोनों चीज़ें पता है तो फर्स्ट दो लाइन देख के ही आप अपना कोड निकाल दोगे, तीसरे कोड का कोई मतलब नहीं रहता। समझ पाए इस चीज़ को? तो straw is the right answer, चाहे एलिमिनेशन से कर लो चाहे कॉमन से कर लो, आंसर कभी नहीं। ठीक है, last question of this session, जल्दी से पॉज करो, जल्दी से बता दो। सेम सबसे पहले जाके क्या देखोगे, फेस का कोड उसने आपसे पूछ रखा है, ऊपर गए आपने देखा डिस्टेंट फेस का कोड दे क्या रखा है, ह्यूमन सेड। फिर आपने देखा फेस टेयर्स, आगे पढ़ने की ज़रूरत है क्या, इस सवाल को आगे पढ़ने की ज़रूरत है क्या? बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। जितने भी कोड उसने आगे दिए हो हमें कुछ लेना देना ही नहीं है, सिर्फ फेस का कोड वो आपसे निकलवा रहा है। आपने देखा फेस टीयर्स का कोड है सेट ओवर पावर। अब एक बात बताओ, डिस्टेंस फेस और फेस टीयर्स में दोनों जगह ही सिर्फ फेस कॉमन है, तो दोनों जगह उसका कोड भी कॉमन मिलेगा। तो आपको क्या दिखाई दे रहा है, ह्यूमन सेड और सेड ओवर पावर में दोनों में कॉमन क्या है, सेड कॉमन है, तो क्या कोड होगा, बिल्कुल आपका सेड होगा। D is the right answer. Clear? चलिए यही था आपका लास्ट क्वेश्चन। अब हम अगले सेशन में, अब क्योंकि ये जीडी की पर्टिकुलरली आपकी सीरीज रहेगी, हर एक चैप्टर आपको type wise, chapter wise, previous year के बेसिस पर डेफिनेटली मिलेगा। रेस्ट सीजीएल हम क्यों नहीं कर रहे, मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ, क्योंकि उसके सारे अभी हमारा टारगेट है कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हमें सारे करने हैं। मेंस के सारे ही प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का कंपाइलेशन ऑलरेडी है, तो आप उसे जाके दे सकते हैं। रेस्ट आपको किसी चैप्टर में जिसमें बहुत ज़्यादा दिक्कत आ रही हो मेंस के पर्पज़ से, तो आप डेफिनेटली कमेंट करके बताएंगे।